और किसी भी प्रकार का नशीली पदार्थ का अगर सेवन किया जा रहा है तो उनके विरुद हम कढ़ोत कारिवाई कर रहे हैं इर्थ यातरी को यातरापर ना आने की सलाधी है और जिस भी यातरी का पंजीकरण नहीं हुआ है उसको यातरापर अनुमती नहीं दी जाएगी आज के लिए यही खबर है कि आज बंद रहेगा आफलाइन पंजीकरण वहीं आप सभी को बताने भीड भड़ने के कारण ही हरिद्वार और रिशीकेश में 15 और 16 मैं को आफलाइन पंजीकरण बंद रखने का निरने लिया गया बुदवार को दोनों जगा कोई भी पंजीकरण नहीं हुआ और ब्रस्तवतिवार को भी नहीं होगा बतादे कि जब से आफलाइन पंजीकरण शुरू हुए थे तब से दोनों जगा काफी संख्या में भीड उमड रही थी तो आप सभी के लिए बड़ी जानकारी ये है कि अ इसके लिए पंजीकरण अनुवार्य कर दिया गया है साथी आप बता दे जो आप सभी तीर थ्यात्रो के लिए एक सबसे बड़ी जानकारी है आप सभी को बता दे अगर कोई भी आप सभी तक गलत जानकारी पहुँचा रहाय तो उसके किलाब सरकार ने सक्त-सक्त कारवा shooting के दिशा निर्देश जारी कर दिये गए है मुठ्कया सची, रादा रुत्यूरी जी के निर्तित में बड़े फैसले लिए गए है, साथी साथ आप सभी को बता दे बड़ी जानकारी अब ये है कि अगर आप यात्रा पर आ रहे हैं तो आप सभी को बता दे अब तक जो यात्रा पर आये हैं श्रत धालू अब तक तीर्थ यात्री जो हैं वो 11 मौतें हो गई हैं चार धाम यात्रा पर आये श्रत धालू की इसी के साथ आप सभी के लिए जो सबसे बड़ी जानकारी है कल के दिन किदारना धाम में 29,000 से अधिक श्रत धालू ने दर्श रात्री समय में आप यात्रा नहीं करपाएंगे गाड़ी से अगर। कहीं भी जा रहे तो साथ ही आप सभी के लिए ये सबसे बड़ी खबर है कि देखे इसी के साथ और भी कहीं सारे बड़े और महत्पून अपडेट है जो आप सभी को व्जादे की प्रशासन द्वारा लिए गए हैं कि जैसे कि केदारनाथ धाम में एक दिन में ठैरने कि अग बारा सभी राज्जु को पात्र भेजा गया है कि यहां पर 31 में ते कोई भी VIP यात्रा पर ना आएं साथी आप सभी को बता दें कि जो सबसे बड़ा अपडेट है वो कुछ इस परकार का है कि भीड भढ़ने के कारण ये एक बड़ा फैसला लिया गया है यहां पर आने वा की तरह से साफ और सौवाना और बिल्कुल साफ बना हुआ है जिसके करण यहां पर धाम में आने वाले श्रत धालू को और जादा यात्रा में सकून प्राप्त हो रहा है बाबा केदार नाज जी के दर्शन करने में साथी आप सभी को पतने हेलिकेफ्टर से यात्रा करने व कहीं सारे तीर्थ यात्री ऐसे हैं कि देखिए उन्हें कहीं ने कहीं यात्रा के दौरान स्वस्त खराब होने के बहुत ही बड़े बड़े कारण देखनी को मिल रहें तो उन्हें भी पूरी तरह से प्रशासनियां पर सयोग करते हुए दिखाई दे रहा है साथी आप सभी को बता दें फिलाल चारू धामों में भारी भीड़ है अगर आपका पंजी करण नहीं हुआ तो बिल्कुल भी केदार नाथ या फिर चारू धामों में किसी धाम पर आने का प्रियास ना करें क्योंकि पंजी करित ही यात्री को परवेश दिया जा रहा है यात अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें साथी चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करें जैश्री केदार नाथ जी